हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oneplus Nord 3 फ़ोन में आप लोग फेस लॉक को कैसे चेंज कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oneplus Nord 3 फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है पहले से ही किसी ने फेस लॉक लगा के रखा है, आपका फेस लॉक हो या किसी और का फेस लॉक हो, और उस फेस लॉक को जो आप लोगों को चेंज करना है, तो कैसे आप लोग फेस लॉक को चेंज कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फेस लॉक को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, तो इस पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक फेस का ऑप्शन है जो ऑन है, ठीक है। तो इस फेस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका फ़ोन का जो भी पैटर्न या पासवर्ड है उस पासवर्ड या पैटर्न को डाल दीजिए। डालते ही फेस लॉक का यहाँ पर सेटिंग्स आ जाएंगे गाइस। तो यहाँ पर देख सकते हैं फेस डाटा एक होगा गाइस, क्योंकि अगर आपने जो है फेस लॉक को चेंज करना है तो पहले जो है आप लोगों को पुराने वाले को डिलीट करना होगा। तो देख सकते हैं ये रहा फेस डाटा, उसके साइड में डिलीट का ऑप्शन है, डिलीट पे क्लिक करेंगे और डिलीट कर देंगे। ऐसा करते हुए वो फेस लॉक यहाँ पर से डिलीट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप लोगों को चेंज करना है तो ऐड फेस पे क्लिक कीजिए और आपका जो नया फेस है उसको यहाँ पर इस राउंड कलर का जो बॉक्स है उसमें डाल दीजिए। डालते ही देख सकते हैं यहाँ पर डन का ऑप्शन आया है, डन पे क्लिक करेंगे और आपका जो फेस लॉक है वो चेंज हो चुका है। ठीक है, अभी आपका जो फेस लॉक है आपने जो भी अभी सेट किया है चेंज करके उससे ही आपका लॉक खुलेगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Oneplus Nord 3 फ़ोन में फेस लॉक को चेंज कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।